नमस्कार मैं न्यूज अब तक के स्टूडियो से वरुन शर्मा और हम आज एक ऐसा काईकरम लेके आएं है जिसमें सहर का युवा क्या सहर के बारे में सोचता है क्या सोच है क्या विजन है हलाकि राजनीत से थोड़ा हट कर रहेगा लेकिन राजनीत के कुछ पहलूओं को बिना चुए ये हमारा युवा संभात पूरा नहीं हो सकता इसी युवा संभात के पहले चरण में हमारे साथ राणनीतिक घराने से तालुकात रखने वाले दुरूप सिंग हैं हम इनसे बात करेंगे कई युवां पे पढ़ा लिखा युवा है और इस पढ़े लिखे युवा से हम भी जानना चाहेंगे सहर की क्या सितिया है क्या विजाने क्या अपे च्छाएं रखते हैं जन प्रतनिदियों से यहां के प्रशासन से तो स्वागत है दुरूप जी आ सतना नगर नियम से में पारशद है सानने सो चौरानने से तो और मेरे बबबा साब मेरे बड़े भाई इस दोनों गवर्मेंट जॉब में हैं तो इस नाते काफी मिरा जुरानभा राजनेतिक और प्रशासनिक दोनों प्रकार से रहता है मेरा तो बहुत कुछ सीखने समझन को मुझे मिल रहे अपने परिवार से और सहर समाज को देखके लिए बहुत सी ऐसे अनभव हुए हैं जिससे मैं आज आज आपकी साथ साजह करना चाहता हूँ आपके एक युवा होने के नाते क्या होना चाहिए था जो विजन होता है एक जो शहर आप देखते हो आज आप पड़े लिखकर तयार हो और आगे की भूमिका देख रहे हो उसकी सबसे क्या होना चाहिए था भाईसब अगर देखा जाए तो बच्षमा से यह होता था एक मन में भाव रहता था हमारा सतना वह भाव आज भी है बेशक हमारा सतना एक जो अपनत तो होता है अपनी जन्द भूमी का वो बिलकों महसूस होता है आज भी पर कहीं न कहीं जैसे हम बड़े होते गए अपने शहर को देखते हैं उससे रोक नहीं सकते हैं व रहेगा पस माय ने ये बात रखती है कि उसकी गती क्या है विकास की गती सबसे महत पूर्ण चीज होती है और कहीं न कहीं हम लोग इस विकास की गती में पिछड रहे हैं अज विकास की गती का जो मुझे बेसिक कारण समझ में आता है वो मुरता है विजन एक विजन की कमी जब होती है तो भाई आप समझ ही नहीं पाते हैं आपको करना क्या है किया क्या जाए तब चीजें बेतर्तीब होना सुरू होती है जिसका नतीज़ है आज हमारा सहर हम अपने सहर को आज सबसे अस्त व्यस्त बसे हुए सहर की रूप में देखते हैं बेशक तो कुछ अब एक्षाएं ऐसी होती हैं कि विकास के लिए उनके भी अपने सोच होते हैं बेशक हर रक्त की अपनी अलग-अलग सोच होती है वो उस सोच के हिसाब से चलते भी हैं बहुत हद तक सफर भी हुए हैं बहुत रोग पर फिर भी हमारत यहीं निवेदन है अपने जंत्रत निदियों से कि सभी माननी अगर कभी करार हम युवाओं से भी हम रोगों की सोच हम रोगों की अप एक च्छाएं जाने कि हम कैसा सहर रिख चाहते हैं तो कहीं न कहीं तब यह सोचने का समय आ गया है कि हमारे बुजर्ग जो हमारी उपर की पीड़ी है वो कैसा सहर हमें विजासत में देना चाहते हैं क्योंकि आज के समय में कहीं न कहीं हम सब एक पहचान के महताज हो चुके हैं हमारा सतना सहर आज पहचान का महताज है कहते हैं बहुत दुख होता है पर मैं यह कह सकता हूँ दिल पर पत्थर रखके कहूंगा हलाकि कि हमारा जो सहर है आज हम कहीं भी निकलिए सहर के बाहर हम निकलें आप निकलिए आपने भी अन्भव कुई होगा साइद हम सहर के बाहर जब निकलते हैं कहीं बात आती है कि कहां से हो आप ट्रेन पर ही कभी अजमा के देख रही है बताइए कि हम सपना से हैं तो अगर संबंधित व्यक्ति आसपास का ना हुआ तो वो सायद ही है कि पहचाने आप थोड़ा दिल्जी निकर जाएए मुंबई निकर जाएए साउथ निकर जाएए आप सपना बताइए तो मैंने जो व्यक्ति का तुन भू किया है कि 100 में से 15 व से नियू देने वारों में जिरो में से एक है सिमेंट हब आफ दस कंट्री कहा जाता है हमारा सत्मा उसके बाब जूद हम लोग पहचान के महताज हैं विकास में कहीं न कहीं बहुत पीछे रह गये हैं सुचने का वक्त है यह क्योंकि आप यह करना चाहते हैं कि जन प्रतनी लिए तो क्या आप यह ऐसा ही चाहते हैं कि जन प्रतनी भी आप लोगों से युवाओं से समवाथ करें और आपके विजन को समझें उसको करें तो इसके लिए कुछ क्या पहल करने जा रहे हैं कि आपने कहा है तो मैं उसमें बताना चाहूंगा आपको कि जब हमारे जन प् सभी माननी अगर हम लोगों से समवाद करें समय समय पे समवाद करें हम लोगों की अपक्षाय क्या है उसे समझें तो हमें रगता है कि हम लोग एक बहतर तरीके से विकास कर पाएंगे क्योंकि एक ऐसा सहर जह हम सहर की बात करते हैं माननी तो क्या होता है कि हम सहर को हर व्य च्छाओं को पूरा करना पड़ेगा और चाहे बजोर्ग हो चाहे युवा हो तो कहीं ना कहीं बिना समवाद इस थापित किये ये चीज मुम्किन नहीं हो पाएगी क्योंकि काम कराने का किसी भी विभिन विकास कार्यों को करने का जो तावर है वो तो जंत्रतनीरियों के पा लेंगा हम अपने सब्युक्राब के विकास में भागिदार हुए थैसा को टुर्यज आपके ने शेह सपना में क्या होना चाहिए किस तरह का सतना ओना चाहिए तो भष्चपन से हमारा focusing अ एक ऐसा सतना जो सपनों में हम सोचा करते हैं कि ये ऐसा होगा हमारा सहर तो अगर बताया जब कैसा होगा वास्तों में तो जो हमारा खौब है जो हमारी सोच है हमारा जो विजन है हमारा सहर एक ऐसा सहर होनी चाहिए अपनी कम से कम मूल भूस सुविधाओं के लिए तो हम किसी दूसरे सहर की तरफ न ताकें कम से कम हमारे यही सोचना है माना कि अगर मूल भूस सुविधाओं की बात करें तो कौन सी सुविधाओं होंगी रोटी, कपड़ा, मकान, सिख्छा और चिकिस्था आज के समय में पहले तरफ रोटी, कपड़ा, मकान होती थी पर आज के समय सिख्छा और चिकिस्था भी उनियादी सुविधा है वो चहिए उनके बीना हम जीवन की कलपना कर ही नहीं सकते तो आज के समय में देखिए सिख्छा और चिकिस्था यह तो ऐसे छेतर हैं, जहां पर हम पूरी तरह से तो नहीं कह सकते कुछ सिख्छा के लिए कुछ अच्छे प्रयास हुए है सपनामी उनियास्ट्री भी आई है, कुछ कॉलेजिस भी है पर फिर भी, एक टॉप क्लास स्टडीज के लिए हम कहीं न कहीं बड़े सहरों पे निर्भर हैं चाहिए आप नाकपूर दे लिजे, हेल्फ फिरिटीज के लिए, मुंबाई, डेलिए हम इन पे निर्भर हैं हमारा यही कहना है कि अगर चिकिस्था की बात है तो भाई हमारा जो जिरास्पतार है उसको भी अभी हाल फिरान अपन ने पेपर में पढ़ा भी था कि उसको भी कुछ अवार्ड भी मिले हैं हेल्फ सर्विसेस के लिए तो अगर हमारा हमारे सहर में इतनी एच्छी एक अवार्ड विनिंग हेल्फ इंस्क्टूट है जिसमें हम जाके इराज करा सकते हैं तो भाई हम बाहर क्यों जा रही हैं तो भाई जो हमें समझ में आया इसे कृफ़े अन्यता न लिया जाए पर अगर काफी हरके तरीके में कहा जाए तो अगर सीरियस मरीज सतना जिरास्पतार में जाके इराज कराए तो उसका तो वही होगा कि मौस्ट से दो चार करना यम्राज से दो चार होने वारी स्थिती ही रहेगी माने ले कि 50-50 का केस है अब जी अस्पतार पहुंच गये तो क्योंकि देखा जाए तो सतना का युवा जो है वह फैशन में है फैशन के बाद थोड़ा-बहुत उस युवा का ध्यान फिल्मों का बहुत सरे करेक्टर्स खींच लेते हैं फिर वह युवा कुछ ऐसे समाजी का समाजी गतिविदियों में लिफ्ट हो जाता है तो युवा तो आई नीडा है तो जन प्रतिद ही क्या करेंगे उसके लिए तो बहुत इच्छी आपने बात कही मैं इसमें दो तीन पॉइंट पर आपसे अपनी बात शेयर करना चाहूंगा कि हमारे सहर में सहर क्या हम हर जगे जहां भी हमने देखा है महसूस किया है कि अगर कुछ रो का तो दीजे सहभागिता किया देखा जाए तो एक तरफ यूथ आज का यूथ जो है कि विचारों में तो बहुत कुछ करना चाहता है और कुसी चीज को समालने के लिए राणीत की जरूरत होती है राणीत से पढ़ा लिखा यूथ क्यों जा रहा है यह बिलकुल नाम नही जो चोटी जोब करने में भरोसा लगते हैं लेकिन एक राणीत भारती में जो चुनाओ है इन सब से कटते हैं उनकी जो एक भागीदारी होनी ती स्वच भागीदारी वो बिलकुल नहीं आती है आप भी एक यूथ हो आपके नजरिये में क्या देखिए सर्पतम आपको मैं यह बताना चाहूँगा कि आज का यूवा मैं भी हूँ चाहे आप किसी भी यूथ को लीजे ज्यादा तर यूथ पॉलिटिक्स से कट रहते हलाकि यह थोड़ा परदिस से बदल रहा है आज कर लोग चाहे यूवा हो वो पॉलिटिक्स में एक्टिव पार्टिस्पेशन कर रहे हैं बेशक पर यहां तक मैं समझता हूँ कि बुनियादी दिक्कते कुछ जो आ रही है आज के समय में चुनाओ इतना एक्स्पेंसिव बिजनेस है कि अगर हमें चुनाओ रड़ना है तो कम से कम अगर बड़ा चुनाओ है तो करोण दो करोण रूपर से कम के नीचे हम सोचे चुनाओ रड़ेंगे तो हमारे में मुम्किन ही नहीं है यह हो गई एक चीज दूसरी चीज मैं बताता हूँ अगर आपन देखते हैं कि चुनाओ रड़ने की मिनिमम एज ठीक है 24 के आज पास से सुरू होती है जो अगर समान मुनिस्पर को अपरेशन के पारशत का रिक्षन है 21 है ठीक है पर जो उससे भी बड़े इस तरके चुनाओ है उनकी मिनिमम एज जो होती है 25-27 तक जाती है अगर एक ऐसा टाइम है जिस टाइम यूवा ज्यादा तर पैसे के ल कि यह मैं जौब कर दो अपना केरीर देख रहूं कि जैसे कि आपन समझ रहे हैं कि बिना पैसे कर को यह पर रुटने की महनच से आप पुछ भी कर सकते हैं लोगों उटके दिखाया है मैंस से पर फिर भी कहीं न कहीं पर पैसे की डींघ पढ़ती है अगर आपको कह दिया पूरे उवाओं की तरफ से क्या सोच है आपकी युवाओं को राणनीत में एक बड़ी भागी-दारी करना चाहिए अथवा नहीं भागीदारी तो होनी चाहिए और वो भी तब भागीदारी हमारी होना एकदम राजमी हो जाता है जब हर जगे यही बात हो कोई भी मंच हो किसी भी पार्टी का मंच हो जब चुनाओ आता है तो यूवा ज़रूर उसमें सब्द गुंजता है माइक में जो स्पीकर होता है रा वो कुछ चीजें माइक तक ही सीमित रहती हैं समझ में आती है चीजें राजमी भी है अगर वो इतना यूवाओं को बढ़ा देंगे तो वो कहा जाएंगे पर फिर भी हम लोगों की जो भागीदारी है वो थोड़ी और बढ़नी चाहिए और इसके लिए हमारे जो बुजर आने की नहीं सोचेंगे तो कौन सोचेगा इंसान तो अपने बुजुद्गों से ही उमीद करता है कि सतना शहर का युवा कि सोच के साथ आंगे आए सतना शहर के अपने युवा मित्रों को क्या कि बोलना चाहते हैं क्या उनको संदेज देना चाहते है अपने सरी साथियों को तो हम यही एक संदेश कहना चाहेंगे कि भाईयों आख कान नाख खोल के रखना है सीजन आ गया है लोग हमें रिवडी बाटेंगे हमारे विशे में तवाम प्रकार की बातें करेंगे हमें भी समझना चाहिए अब पस्वारी ची सवार करना चाहिए कि भाई अभी तक क्या हुआ आपने क्या किया क्या नहीं किया और क्यों नहीं किया उसके बाद सवार आता है कि आप आगे क्या करोगे पहले तो आप हमें हिसाब दो कि आप पहले क्या कुछ बोल रहे थे, उससे आपने कहां तक तूरा किया, वो पक्ष भी पक्ष ये एक अलग मुद्दा है, हम सब से पूछने के हगदार हैं, अगर कोई दूसरी पार्टी भी है, तो वो भी बताए, कि भाई उनका जो एजंड पहले पर आगे बढ़ने की कोषिस यो नहीं किए, भाई ठीक है आप सरकार पर नहीं है, जो सरकार पर हैं, उनका तो समझ में आता है, भाई उनके पास पार्टी कि अप्ष भी वहाँ पर अपना इश्यू रख सकते हैं, अगर वो इश्यू सच में तगड़ा हुआ, इश् हितका है तो सबको मानना पड़ेगा तो भाई सवार तो हम दोनों से कर सकते हैं और करना भी चाहिए बस यहीं है कि थोड़ा हम सबको समझदारी सिकांद रेना होगा क्योंकि सहर के विए भी पाइवेटर पॉइंट हो चुका है 2018-2019 के एलेक्शण जो है यह हमारे सहर के पाइवेटर पॉइंट हो लक्त है कि अगर हम रहे गरती इख गयी तो सहर के विकास में बाकी सहरें से बहुत पीछे रह जाएंगे और हमें रखता है कि यह गये जैसे और च्वास का सामेल हुए इनका किसी पार्टी से कोई लेना देना नहीं है लेकिन इन्हें इस पश्ट रूप से कहा है कि 2018-2019 के जो इलेक्शन हैं उसमें युवाओं को जागना होगा और सहर को विकास के लिए सब को एक होना पड़ेगा और इनने यहां के जन प्रतनिधियों से भी अपील की है कि वो युवाओं के साथ संबात करें कि कैसा सहर वो बनें क्या कमिया है और एक विजन और सोच के साथ सतना सहर डवलप हो मैं नियू जब तक से वरुन शर्मा मैं नियू जब तक से वरुन जब तक से वरुन शर्मा